Harmonium में कपलर का क्या रोल होता है? आपने ये देखा होगा कि जब हम Harmonium बजाते हैं तो एक सुर के साथ दूसरा सुर भी बजता है, या तो वो लेफ्ट साइड होगा या तो वो राइट साइड होगा, उसे हम कपलर कहते हैं। उसका क्या रोल होता है और क्या उसे हम बंद करके बजाएं या ऊपर करके रियाज करें, क्या करना चाहिए, पूरा वीडियो देखिए और जानिए कि Harmonium में कपलर का क्या रोल होता है।
घर बैठे निशुल्क संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
Komal Gandhar, your riyaz partner. रागें सीखनी हो, पियानो गुरु का इस्तेमाल करना हो, स्वयं रियाज करना हो, थाटों का रियाज करना हो, अलंकारों का, पलटों का, हर प्रकार का रियाज इसमें अवेलेबल है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी डाउनलोड कीजिए कोमल गंधार। बरसन लागे सावन बुंदिया राजा, तोरे बिन लागे ना मोरा जिया। बरसन लागे, बरसन लागे लागे, बरसन लागे सावन बुंदिया राजा, तोरे बिन लागे ना मोरा जिया। राग मिश्र पीलू में बहुत ही मेलोडियस एक ठुमरी है, आप सुनिएगा। बहुत दिग्गजों ने गाई है, मैं किसकी ही बात करूं, ग़ुलाम अली ख़ान साहब ने गाई है, बड़े ग़ुलाम अली ख़ान साहब ने गाई है, बहुत लोगों ने गाई है, आप ज़रूर सुनिएगा इसे। तो हम बात कर रहे थे Harmonium में कपलर का क्या रोल होता है। पूरा वीडियो देखोगे तो मैं अच्छे से Harmonium के ऊपर भी अब एक पर्टिकुलर कैमरा रख के आपको बताऊंगा कि कपलर कैसे बजता है तो कैसे यूज़ आता है। मगर मोटे मोटे तौर पे अगर मैं ये बताऊं कि कपलर हमें वॉइस सपोर्ट देता है, एक भराव देता है, वरना कपलर में बड़ा खालीपन होगा, है ना, उसकी जो वॉइस है वो बड़ी ही ब्लैंक सी हो जाएगी अगर हम बिना कपलर के इस्तेमाल करेंगे। सिंगल साउंड आएगा उसमें, कहीं ना कहीं एक रीड ऑफ हो जाएगी, है ना। कुछ स्टॉपर्स होते हैं जो स्केल चेंजर Harmonium होते हैं या अच्छे Harmonium अगर आप लेते हो कलकत्ता बॉडी के या नॉर्मल बॉडी के भी, उसमें स्टॉपर्स से भी वो रीड बंद होती है, है ना। एक सिंगल रीड बज गई, दो खोल दिए तो डबल रीड बज गई। यही काम एक तरह से कपलर भी करता है एक नॉर्मल Harmonium में। जैसे ही आप कपलर ऊपर रखते हो तो भराव आता है, या तो आपको खरज का कपलर मिला है यानी लेफ्ट कपलर जो कि मैं प्रेफर करता हूँ, अगर वो आपने ख़रीदा है तो आपको एक भराव मिलेगा, और अगर आपने राइट साइड का मिला है तो भी एक भराव मिलेगा, लेकिन तार सप्तक का वो इतना बेसी नहीं रहता है जिसमें हमें चाहिए बेस, अगर हम मर्दाना आवाज़ के साथ उसे लगाना चाहें तो, है ना। अगर फीमेल्स लेती हैं तो वो राइट कपलर ले सकती हैं, उसमें कोई गलत बात नहीं होगी।
तो लेफ्ट कपलर के साथ भराव मिलता है, और अगर उसे बंद कर दो तो सिंगिंग में वो बड़ा खालीपन सा लगता है। इसीलिए मैं यही हमेशा सलाह देता हूँ कि अगर आप रियाज कर रहे हो हारमोनियम के साथ तो कपलर हमेशा ऑन रखो, एक भराव मिलता रहेगा। अभी उसका एक एग्जाम्पल आपको मैं पूरे वीडियो में दिखा दूंगा, आप अगर आप पूरा वीडियो देखते हो तो आपको मालूम चलेगा। तो हारमोनियम में कपलर का जो रोल है उसके बारे में मैं थोड़ा तो अभी जिक्र कर ही दिया है, अब प्रैक्टिकली हम देख लेते हैं। जैसे कि ये आप देख सकते हैं, ये कपलर है, है ना। इसको हम नीचे करते हैं तो क्या होता है, आप देख रहे हैं सिंगल साउंड आ रहा है। कपलर ऊपर किया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक सुर जो है वो दब रहा है अपने आप, है ना। इसी तरह से दो प्रकार के कपलर होते हैं, एक तो लेफ्ट कपलर होता है, एक राइट कपलर होता है। कुछ हारमोनियम में जैसे मैं यहाँ सुर दबा रहा हूँ तो यहाँ आवाज़ आ रही है, है ना। कुछ हारमोनियम में यहाँ सुर दबाता हूँ तो यहाँ आवाज़ आती है। वो डिपेंड करता है आपका कपलर कौन सा है। और जैसा कि मैंने बताया है, मेल जो होते हैं उनको ये प्रेफर करना चाहिए कि वो लेफ्ट कपलर लें, ताकि जो आवाज़ जो है उसमें भराव आपको मिलता है। और यही अगर आप फीमेल हैं या छोटे बच्चे हैं तो आपको यहाँ वाला कपलर जो है वो ज़्यादा सूट करेगा, क्योंकि उतना बेसी आपको मदद नहीं चाहिए होती है साउंड से, ठीक है। तो बेसिकली यही डिफरेंस है। लेकिन अब देखिए इसमें गाने में भी कितना फ़र्क आ जाता है। जैसे अब मैं एक गा रहा हूँ भराव के साथ इसमें, अब आपने देखा सिर्फ वादन किया है मैंने, उसमें भी मैंने कॉर्ड्स लगाए तो कितना एक भराव मिला। अब ये मैं बंद कर दूं अगर यहाँ से तो अब आपने देखा मैं विद कॉर्ड्स भी बजा रहा हूँ तब भी उतना भराव नहीं आ रहा है, खालीपन एक नज़र आ रहा है। तो ये एक होता है नुकसान इसका। और मैं कहूँ नुकसान या फिर ये कहूँ ये इसका यूजेज है। आपको जब इंस्ट्रूमेंटल हारमोनियम चाहिए, जो सोलो हारमोनियम वादन होता है उसमें जो हारमोनियम आते हैं वो स्पेसिफिकली ऐसे होते हैं जिनमें कपलर होता ही नहीं है, है ना वो। और अगर आपको ऐसे नॉर्मल हारमोनियम में सोलो हारमोनियम करना है तो आप कपलर हटा दीजिए और सिंगल साउंड लाइए, है ना। ये फिर भी काफ़ी मोटा है। कुछ हारमोनियम होते हैं जिनमें मैंने बताया था स्टॉपर होते हैं जिससे कि रीड बंद होती है, उसमें उस हारमोनियम का इस्तेमाल करके आप सिंगल रीड में जो आप है इंस्ट्रूमेंटल कर सकते हैं। बड़ा ही प्यारा साउंड आता है और वो जो साउंड है वो किसी की संगत के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जैसे ये वाला जो साउंड है ये तो आप खुद गाएंगे और अपनी संगत हारमोनियम बजा के करते हैं तो इसका इस्तेमाल हो सकता है। जैसे अब देख सकते हैं कितनी मदद मिली मुझे। अब यही मैं खाली साउंड के साथ आ ना रा ना रे ना, खुद आपको सुन के महसूस हो सकता है कि आपको एक खालीपन नज़र आता है, है ना। अब यही संगत आपको अगर किसी और की करनी है, वो भी क्लासिकल में, मैं स्पेसिफिक करूंगा यहाँ पे क्लासिकल संगत, राग की संगत आपको करनी है, तो आपको ये कपलर नीचे कर देना होता है और सिंगल रीड में फिर वो पतला साउंड जो होता है वो उसको देना होता है, ताकि उसकी गायकी जो है वो उभर के सामने आ सके और आप पीछे पीछे आप उसके संगत कर रहे हैं। तो बेसिक यही रोल होता है कपलर का, और कुछ ज़्यादा खास रोल नहीं है। पर हाँ, ये कुछ कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान देनी होती है। तो बस इसी तरह देखते रहें Sangeet Pravah World के चैनल को, और कुछ ना कुछ आपकी सवालों को मैं जवाब देता रहूँगा, कुछ ना कुछ अपने एक्सपीरियंस से बताता रहूँगा। कमेंट्स में हमें बताएं कि आप और क्या नया चाहते हैं, मैं उस पर वीडियो बनाऊँगा। तब तक के लिए जुड़े रहें और सब्सक्राइब करें Sangeet Pravah World को। शुक्रिया।